हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल Singh kitchen ji पे। आज हम बनाने जा रहे हैं चने का साग। ठंडी के मौसम में हरा हरा मिलता है और बहुत स्वादिष्ट भी लगता है। और इसके लिए हम चने का साग लिए आधा के जी, उसको धो के साफ़ कर लिए हैं। और इधर हम मसूर का दाल लिए, उसको भी धो के साफ़ कर लिए हैं। और एक गिलास पानी डाल देंगे हम कुकर में, फिर हम इसमें मसूर का दाल डाल देंगे। फिर इसमें हम एक चम्मच नमक डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और ढक्कन लगा के हम दो सीटी लगा लेंगे ताकि दाल थोड़ा सा गल जाए। देखिए मेरा दो सीटी लग गया और दाल पक चुका है और दाल मेरे को इसी तरह चाहिए, थोड़ा सा गल गया है। और इसमें हम हरा मिर्च डाल देंगे चार, फिर हम साग को डाल देंगे। दाल इसलिए हम पकाते हैं कि साग और दाल एक ही साथ डालेंगे तो फिर दाल नहीं पक पाता है, ऊपर गोला गोला दिखने लगता है। और इस तरह दाल पक जाता है, फिर अब चना का साग डाल देंगे तो अच्छी तरह पक के घुल जाता है। फिर हम इसमें पानी डाल के मिक्स कर लेंगे। और हम थोड़ा सा इसमें और पानी डाल देंगे, फिर हम सीटी लगा देंगे। धीमे आंच पर हम इसको चार पाँच सीटी में पकाएंगे। देखिए मेरा साग पक चुका है, अब हम चेक कर लेंगे। फिर हम गैस पर से उतार लेंगे इसको। फिर हम कढ़ाई में इसका तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए हम सरसों का तेल ही डालेंगे, इसलिए सरसों का तेल में ये अच्छा लगता है। और तेल गरम कर लेंगे, फिर हम इसमें हम जीरा डाल दे रहे हैं थोड़ा सा। फिर हम इसमें हींग डालेंगे। हींग डालना ज़रूरी होता है दोस्तों, इसलिए कि हींग इस चने के साग में बहुत स्वाद अच्छा आता है। और दो लाल मिर्च डाल देंगे इसमें हम सूखा। फिर हम इसमें चने का साग डाल के तड़का लगा लेंगे और इसी तरह चला चला के हम इसको थोड़ा सा घोट लेंगे। और जो पानी है इसको हम सुखा देंगे पूरा। देखिए मेरा साग बन चुका है। और इधर हम चोखा बना लेंगे। हम टमाटर, बैगन और आलू लिए हैं और हम हरा धनिया और हरा लहसुन लिए हैं और दो मिर्चा लिए हैं भूंज के। और इसको डालने से इसका बहुत टेस्ट अच्छा आता है हरा हरा। और तेल डाल देंगे दो चम्मच।
हरा लहसुन डालने से इस चोखा का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सब कट करके हम चोखा में मिक्स कर देंगे। देखिए इधर मेरा साग भी पक रहा है। अब डाल के सबको हम मिक्स कर लेंगे। देखिए मेरा इधर साग चोखा सब तैयार हो चुका है। अब हम इस पर चावल रख देंगे। देखिए मेरा चावल भी बन चुका है और साग भी बन चुका है। हम चावल, साग और चोखा हम निकाल लेंगे। और साग के साथ मूली बहुत अच्छा लगता है। और बिहार में हम लोग साग, मूली, चोखा सब एक ही साथ खाते हैं, बहुत अच्छा लगता है। आप भी बना के ट्राई कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye. मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब कीजिएगा।
बाय।